नमस्कार दोस्तों आज कुछ बहुत जरूरी ध्यान देने वाली बाते में आप लोगों के साथ सेर कर रही हूं सुबह सुबह खाली पेट एक पकार टमाटर खाने से कई बिमारियों का जो खतरा होता है वो कम हो जाता है नमार दो एलोवेरा का जूस पीने से सरीर में खून की कमी जो होती है वो दूर हो जाती है नमार तीसरा है यातरा के समय यदि उल्टी आए तो नमक लगाकर निमू चूसना चाहिए उससे उल्टी आना और जो जी घबराता है वो बंध हो जाता है एलोवेरा का जूस पीने से सरीर में खून की कमी दूर हो जाती है दिन में साथ आठ ग्लास पानी पीने से पेट भरा हुआ लगता है और पेट भरा हुआ मैसूस होता है जिससे भूख कम लगती है तो ओवर रेटिंग जो होता है उससे बचा जा सकता है जो की मोटापा जो बढ़ता है उसमें कंट्रोल करता है पानी मोटापा कम करने के लिए सरीर का हाइड ड्रेक रहता है भी बैहद जरूरी है गाजर भी लो कैलोरी वाला सबजी है जिसे खाकर बढ़ते हुए वजन को कंट्रोल किया जा सकता है इसके अलावा इसमें फाइवार पर्चूर मात्रा में मिल जाता है और अच्छी खासी मात्रा में मौजूद होता है जो की मोटापे को कम करता है अगला जो तीप से है पतागोवी पतागोवी में प्रोटीन और काइवरो हाइडरेड होता है लेकिन कम मात्रा में तो वही फाइवर अच्छी खासी मात्रा में तो वजन घटाने के लिए आप पतागोवी से बना सूप सबजी वर सलाग खा सकते हैं विटामिन सी से भरपूर नीमू सरीक के एक्ष्ट्रा फैट को कम करने का काम करता है दूसरी चीज है सहे जिसमें प्राकर्टिक मिठास होती है जो बिना केलोस्ट्रोट बढ़ाए वजन कम करने में मददगार होता है खाना खाते समय कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए या 30 मिनट पहले या 30 मिनट बाद अगरा जो मेरा टिप्स है ब्यायाम को अपने जीवन का हिस्सा बनाना चाहिए सबजी बनाते हुए हमेशा मसाले को दीमी आज में पकाएं इससे सबजी का रंग और टेस्ट अच्छा रहता है चावल बनाते हैं उसमें नीमू के स्लाइज या नीमू का रस्ट डालने पर चावल खिले-खिले बनते हैं सिग्रेट की लग छोड़ने के लिए दाल चीनिक को टुकड़ों में चूश लेना चाहिए इससे सिग्रेट की लग छोड़ जाती है कच्छा दूद रोजाना चेहरे पे लगाने से सावला रंग निखरता है सुब्व खाली पेट बासी रोटी खाने से कई बिमारें से बचा जा सकता है भोजन में ज्यादा अचार ना खाएं इससे हड्या कमजोर हो सकती है तो कुछ ऐसी ध्यान देने वाली बाते हैं अनार का जूस पीने से सरीर में होने वाली खुन की कमी को दूर किया जा सकता है अगला जोर टीप्स है मेरा यहाँ पे दूस्तों अगर पेट में गैस बन रही हो तो निमू पानी पी है कैसी लगी आप लोगों को आज की टीप्स ट्रीक जरूर कमेंड करके बताना रात में सोते समय नावी में सरसों का तेल लगाएं यहों आपकी आँखों और दिमाग के लिए विकास के लिए बहुत उपयोगी है रात को जल्दी सोएं और सुबह जल्दी उठें इससे आपके स्वास्ते और देनिक दिन चरिया में काफी लाब होगा तो रात को जल्दी सोना चाहिए और सुबह जल्दी उठना चाहिए खाने में सेंदा नमक का प्रियोग अधिक से अधिक करना चाहिए ये स्वास्ते के लिए अच्छा होता है अनार का जो स्पीनेस से सरीर में होने वाली खोन की कमी दूर हो जाती है तो काफी अच्छे टिप्स लाई हूं मैं खाना खाने के बाद सौंप और गुड या मिस्री जरूर खाना चाहिए यहां तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद दोस्तों वीडियो अच्छे लगी हो तो लाईक सस्क्राइब और सेर करना थैंक्स फूर वाचिंग